दोस्तों, महिंद्रा कंपनी अपनी नई कार महिंद्रा XUV 300 को जल्द ही एक दशमलव दो लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ बाज़ार में लॉन्च कर सकती है। पहले खबर आ रही थी कि इस कार के स्पोर्ट्स वेरिएंट में ही इस इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा, पर अब खबरों के अनुसार कंपनी इस कार के सभी वेरिएंट्स में इसका इस्तेमाल करेगी। फ़िलहाल ये कार W4, W6, W8 और W8O वेरिएंट्स में आती है। दोस्तों, कार की पूरी जानकारी बताने से पहले हम चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel Real Auto News को Subscribe कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द आपको हमारी वीडियो की जानकारी मिल जाए। बात करें इस कार के मौजूदा मॉडल की तो XUV 300 में एक दशमलव पाँच लीटर डीजल इंजन दिया गया है, जो 117 एचपी का पावर और 300 एनएम टॉर्क जनरेट करता है। इसका पेट्रोल इंजन एक दशमलव दो लीटर का है, जो 110 एचपी का पावर और 200 एनएम टॉर्क जनरेट करता है। दोनों इंजन छह स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स से लेस है। फ़िलहाल XUV 300 में AMT का ऑप्शन नहीं है। कहा यह जा रहा है कि बाद में इसमें AMT शामिल किया जा सकता है। इसके बेस वेरिएंट में wing mirrors, electric tailgate release, gear shift indicator, multi mode steering, EBD के साथ ABS, cornering braking control, 16 inch steel wheels, passenger airbag, deactivation switch के साथ डुअल एयरबैग्स और एलईडी टेल लैंप्स दिए गए हैं। इसके अलावा ISOFIX, child seat anchor, split folding rear seat, storage के साथ front centre armrest, tyre position display और फ्रंट व रियर पावर विंडो फीचर्स हैं। इन फीचर्स के अलावा डीजल इंजन वाले इस वेरिएंट में ब्लूटूथ, ऑक्स और यूएसबी कनेक्टिविटी के साथ ऑडियो सिस्टम और चार स्पीकर्स भी दिए गए हैं। XUV 300 में दी गई all new Blue Sense plus connected SUV technology में कई फीचर्स मिलते हैं। इसमें remote door lock, unlock, live vehicle tracking, safety and security features, vehicle information alert जैसे फीचर्स दिए गए हैं। ये फीचर एंड्रॉइड और iOS दोनों मोबाइल फ़ोन पर उपलब्ध कराए गए हैं। खबरों के अनुसार कंपनी इस कार को आने वाले कुछ ही महीनों में लॉन्च कर सकती है। इसकी कीमत की बात करें तो इसे 10 लाख की शुरुआती कीमत के साथ उतारा गया है। दोस्तों, उम्मीद है हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।